Animal form and function 1 पे बात हो रही है और इसमें Integumentary System of Vertebrates जो कि इसका सब हेडिंग है, और इस Integumentary System Vertebrates में पिछले मॉड्यूल्स के अंदर फिशेस के अंदर एम्फीबियंस और रेप्टाइल्स पर गुफ्तगू हो चुकी। आज इस मॉड्यूल के अंदर इस मॉड्यूल के अंदर Skin of Birds पे बात होगी। तो Skin of Birds, इसके अंदर रेप्टिलियन फीचर्स हैं। रेप्टिलियन फीचर्स यानी एवोल्यूशनरीली रेप्टाइल्स जो हैं, जैसे कि आप जानते हैं, जैसे हम पढ़ चुके, ये बहुत ही ड्राई कंडीशंस में रहने वाले एनिमल्स हैं और उसी तरह उसके अंदर अडेप्टेशंस भी हैं। इसके अंदर बहुत कम एपिडर्मल ग्लैंड्स हैं और यही फीचर हमें बर्ड्स के अंदर भी मिलता है। और बर्ड्स के अंदर there are very few very few epidermal glands, बल्कि एक्सेप्शनल, ये एक्सेप्शनल एक ग्लैंड है which is called as uropygial या प्रीनिंग ग्लैंड। यूरोपीजियल ग्लैंड कहाँ है? ये पूरी स्किन के अंदर नहीं पाई जाती, बल्कि ये बिल्कुल बर्ड की टेल के ऊपर ये एक ग्लैंड है जो कि सिक्रीशंस प्रोड्यूस करती है। और आपने देखा होगा कि जब बर्ड बहुत ही लेयरली बैठे होते हैं तो वो अपनी चोंच बार बार पीछे ले जाते हैं और वो उस सिक्रीशंस को टच करते हुए वो फिर अपने पूरे फैदर्स के ऊपर स्प्रेड करते हैं। इसका मकसद क्या है? इसका मकसद यही है कि फैदर्स की ग्लिसनिंग हो जाए, चमकदार हो जाए और वो उसकी खूबसूरती बढ़ जाए। तो ये उसको एक हेल्दी रखने के लिए भी ये आ, परी, ये यूरोपीजियल ग्लैंड्स की सिक्रेशन स्प्रेड करता है। और ये जो फिनोमिना है, ये जो बर्ड्स इस तरीके से जो करता है, इस प्रोसेस को हम प्रीनिंग प्रोसेस कहते हैं। और ये ग्लैंड जो है, जिसे हम उसी तरह उसी हवाले से प्रीनिंग ग्लैंड भी कहते हैं। और इस एपिडर्मिस बर्ड्स के अंदर it's very thin, hardly two three cell thick. अभी हम इसकी डायग्राम भी देखते हैं। और इसकी आउटर स्किन इज केराटिनाइज्ड। जब हम केराटिनाइज्ड कहते हैं तो दैट मीन्स कि उसके अंदर केराटिन है। केराटिन क्या है? It is a protein, it is a structure protein. और ये बहुत, it's a little bit tough protein है और ये प्रोटेक्ट करती है पूरी की पूरी स्किन को। ये केराटिनाइज्ड है। और ये केराटिन कहाँ पाया जाता है? ह्यूमन के अंदर भी, बाकी एनिमल्स के अंदर भी केराटिन पाया जाता है, जैसे नेल के अंदर, हेयर के अंदर और स्केल्स के अंदर। तो दीज आर ऑल केराटिन। और ये ये एक इंफॉर्मेशन कि keratin is the maximum, it is, बल्कि इसी के अंदर फिर कोलाजन फाइबर्स भी आ जाते हैं। तो ये मैक्सिमम प्रोटीन है जो हमें बर्ड एनिमल्स के ऊपर एनिमल्स के ऊपर मिलती है, क्योंकि ये सारी की सारी it is all, the skin is all covered over by keratin fibers.
और इसी बर्ड्स के अंदर फिर एक और ये जो कि बहुत ही इम्पोर्टेंट एक डायग्नोस्टिक कैरेक्टर है बर्ड्स का, वो ये है कि इसके अंदर फैदर्स हैं और फैदर्स के आगे फिर काफ़ी इसके अंदर काइंड्स हैं, जो इसके डाउन फैदर्स भी हैं, इसके अंदर प्लूम प्लूम फैदर्स भी हैं, क्विल फैदर्स भी हैं। तो ये सारे के सारे फैदर्स जो हैं they are all derived from the epidermis. और ये बर्ड्स एक दिस इज़ दी, जैसे मैंने बात बात की कि this is the diagnostic character of all the birds, यानी फैदर्स को देख के हम पहचान सकते हैं कि ये जो पांच क्लासेस हैं वर्टिब्रेट्स की, इसमें से कौन सी क्लास है, and that is obviously that is the bird. अब और इसके बाद डर्मिस, डर्मिस स्किन की बर्ड्स के अंदर जो डर्मिस है it is it is it is similar to those of the reptiles. ये भी उसी तरह ही उसी की कंटिन्यूटी है और इसके अंदर it is the in the dermis where there is blood, then the lymphatic vessels, the nerves, और उसके बाद ये सेंसरी बॉडीज डर्मिस के अंदर ही हैं। जबकि डर्मिस, एपिडर्मिस जो है it is very thin, is very thin. और फैदर्स दे आर, इसकी दूसरी एक इम्पॉर्टेंट uh, इसका जो फीचर है या जो उसका फंक्शन है वो यही है कि it it maintains, it is important for thermal regulation and it also for it is important for flying. आपने देखा होगा कि सर्दियों में ख़ास तौर पे जो बर्ड्स हैं वो बहुत फूले फूले लगते हैं। वो क्यों फूले लगते हैं? उनका मकसद क्या है? ताकि स्किन के ऊपर बर्ड की बर्ड अपनी स्किन के ऊपर एक ब्लैंकेट सा बन जाता है एयर का। Air is entrapped among the this among the feathers, जिसकी वजह से दे फील वार्मथ। और इसलिए आपने देखा होगा कि बहुत ही हार्श कंडीशंस में, बहुत ही होस्टाइल कंडीशंस में बर्ड्स बड़ी आसानी से रह सकते हैं, क्योंकि उन वो एक किस्म का अपने इर्द गिर्द एक एक गर्म हवा का एक ब्लैंकेट सा ओढ़ लेते हैं by just by this process of feathers. Now this is the model. It is not exact, you can say, the cross section of the bird skin, बल्कि इसमें आप देख रहे हैं there are two main, you can say, the parts, the epidermis and then the dermis. Epidermis is relatively small and thin, यहाँ से ले यहाँ तक, और जबकि डर्मिस ये एक बड़ी मोटी लेयर है। और यहाँ पे एपिडर्मिस को देखें तो the upper layer is the stratum corneum, next is stratum germinativum, this is called, it is pronounced as germinativum.
और उसके बाद फिर then there is a basement membrane. तो basement membrane which is the lowest membrane of the epidermis, उसके ऊपर फिर stratum germinativum and then there is a stratum corneum. It is in the germinativum where divide mitotically, and consequently the new cells are formed and uh, it is transformed into the stratum corneum. It is then sloughed off from the skin of the animal. And this is a continuous process. It is a continuous process. तो ये स्ट्रेटम जर्मिनेटिवम जो है ये एक लेयर है जिसके अंदर माइटोसिस होती है, नए सेल्स बनते हैं, नए सेल्स जो हैं वो ऊपर धकेले जाते हैं और वो स्ट्रेटम कॉर्नियम में फिर कन्वर्ट हो जाते हैं, which is then sloughed off. जबकि डर्मिस में upper layer it is a collagen fibers. Collagen fibers इसके अंदर सेल्स भी हैं और फाइबर्स हैं, they are mostly proteins, और ये बहुत ही this is maximum type of protein which is found in the animals. और बल्कि आजकल आपने देखा ही होगा कि बहुत सारे ऐसे सप्लीमेंट्स भी आ रहे हैं विच कंटेन्स कोलेजन, और जिसकी वजह से we can slow the aging process that is called as collagen. Collagen की बेशुमार प्रोडक्ट्स हैं जो मार्केट के अंदर हो रहे हैं, और इसे हम अगर इस्तेमाल करें तो ये जो रिंकलिंग है ऑफ स्किन ये भी काफ़ी हद तक मिनिमाइज हो सकती है। अब डर्मिस के अंदर जैसे इलास्टिक फाइबर्स, और इसी डर्मिस के अंदर ब्लड वेसल्स हैं, फिर नर्व फाइबर्स हैं, फिर लिम्फेटिक वेसल्स हैं। तो ये तमाम चीज़ें जो हैं यही हैं जो कि इस स्किन को they make this skin living, क्योंकि skin is a living tissue. लेकिन सिर्फ अपर सेल्स जो हैं वो दरअसल वो रिमूव होते रहते हैं और नए से, इससे हम कह सकते हैं कि जो स्किन है it is continuously renovated, it is continuously renovated. अगरचे ये रेनोवेशन जो है with ageing process it slows down, लेकिन यंग एज में ये प्रोसेस बहुत तेज़ होता है और जिसकी वजह से ये स्किन काफ़ी हेल्दी और यंग रहती है। तो this is all about this all about the skin of birds.